C I E T N C E R T presents.
Trilingual Dictionary of History for Schools. इतिहास विद्यालयों के लिए त्रिभाषी शब्दकोश।
Tarikh की लुग़त स्कूलों के लिए सहल आसानी।
Letter T index word and page number. Taaluqdar
Page 124.
Taille
Page 124.
तैनात रकाब
Page 124.
Tamil
Page 124.
Tanzim
Page 125.
Tarikh Tawarikh
Page 125.
Tazikars
Page 125.
Their Theri
Page 125.
Theragatha Therigatha.
Page 125.
Third estate
Page 126.
Third world
Page 126.
Three field system
Page 127.
Tipitaka Tripitaka
Page 127.
Tirthankars
Page 128.
Thirukkural
Page 128.
Tithe
Page 129.
Tolkappiyam
Page 129.
Trabeated
Page 129.
Triratna Ratnatraya.
Page 129.
Now let's move to the Dictionary of History.
Page 124.
Taaluqdar. Literal meaning of a taluka is connection. Taaluqdar means possessor of taluka. The term Taaluqdar came into existence in the second half of the 17th century. They were the small zamindars. They also enjoyed rights to collect revenue from other zamindars and to deposit in the government. This traditional right they enjoyed till 1856. Since they did not have any written document, Lord Dalhousie, when annexed Awadh in 1856, retrenched their Taluqdari right. It caused indignation in the Taluqdari. Consequently, this led them to join the revolt of 1857. Taaluqdar ताल्लुक का शाब्दिक अर्थ संबंध है। Taaluqdar का अर्थ है ताल्लुक रखने वाला। ये शब्द सत्रहवीं सदी के उत्तरार्ध में अस्तित्व में आया। वे छोटे जमींदार थे। उन्हें अन्य जमींदारों से राजस्व इकट्ठा करने और सरकार में जमा कराने का अधिकार भी था। उनके पास ये परंपरागत अधिकार 1856 तक रहा।
चूँकि उनके पास कोई लिखित दस्तावेज़ नहीं था, इसलिए लॉर्ड डलहौजी ने 1856 में जब अवध को अपने शासन में मिला लिया तो उनके ताल्लुकदारी के अधिकार को भी समाप्त कर दिया। इससे ताल्लुकदारों में रोष उत्पन्न हो गया, जिसके परिणाम स्वरूप वे अठारह के विद्रोह में शामिल हो गए।
Taaluqdar. ताल्लुक का लफ्जी मायने राब्ता है। Taaluqdar का मतलब है राब्ता कायम करने वाला। Taaluqdar की इस्तिलाह सत्रहवीं सदी के निस्फ़ सानी में वजूद में आई। ये छोटे ज़मींदार थे। इन्हें दूसरे ज़मींदारों से माल गुजारी वसूल करने और उसे हुकूमत के पास जमा करने का हक हासिल था। ये रिवायती हक इनके पास अट्ठारह तक था। चूँकि इनके पास कोई तहरीरी दस्तावेज़ नहीं था, इसलिए लॉर्ड डलहौजी ने जब अट्ठारह में अवध को अपनी हुकूमत में शामिल कर लिया तो ताल्लुकदारी हक को ख़त्म कर दिया। ये ताल्लुकदारों की बरहमी का सबब बना, जिसके नतीजे में वो अट्ठारह की बगावत में शरीक हो गए।
Taille. It was a direct tax levied on the peasants in pre-revolutionary France. It was a variant of the tallage which was imposed by estate owners on their unfree tenants in medieval Europe. During the Hundred Years' War between France and England in the 14th century, this tax had been greatly extended to meet the country's war expenses. However, since the tax was taken to be the monetary equivalent of feudal service, which the peasants were supposed to render, the nobles and the clergy were exempted from paying it. This caused great resentment among the members of the Third Estate, leading to its abolition during the French Revolution. Taille. ये क्रांति पूर्व फ्रांस में किसानों पर लगाया जाने वाला एक प्रत्यक्ष कर था। ये टालिज का ही एक अन्य रूप था, जो मध्यकालीन यूरोप में भू संपदा मालिकों द्वारा अपने अमुक्त काश्तकारों पर लगाया जाता था। चौदहवीं शताब्दी में फ्रांस और इंग्लैंड के बीच हुए सौ वर्षीय युद्ध के दौरान फ्रांस ने अपने युद्ध के खर्चों को पूरा करने के लिए इसे बहुत अधिक बढ़ा दिया था। किंतु ये कर किसानों से अपेक्षित सामंती सेवाओं के मौद्रिक समकक्ष के रूप में वसूल किया जाता था, इसलिए कुलीन तथा पादरी वर्ग को इस कर से मुक्त रखा गया था। इस वजह से फ्रांस में तीसरे वर्ग अर्थात Third estate के सदस्यों में भारी रोष उत्पन्न हो गया था, जिसके कारण फ्रांस की क्रांति के दौरान इस कर को हटा दिया गया।
टाइल, ये इनकलाब फ्रांस से पहले किसानों से लिए जाने वाला बराह रास्त महसूल था। ये टॉलेज से मुख्तलिफ़ था, जो अहद वस्ता में यूरोप में मालिकान ज़मीन अपने गैर आज़ाद लगानदारों पर आयद करते थे।
चौदहवीं सदी में फ्रांस और इंग्लैंड में माबीन होने वाली सत साला जंग के दौरान जंगी अखराजात को पूरा करने के लिए फ्रांस ने इसे बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया था। ताहम, महसूल जो किसानों से जागीरदाराना खिदमात के बराबर नकद की सूरत में लिया जाता था, उमरा और पादरी इसकी अदायगी से मुस्तस्ना कर दिए गए थे। इससे तीसरे तबके के अराकीन में ज़बरदस्त गम व गुस्सा पैदा हुआ, जिसकी वजह से इनकलाब फ्रांस के दौरान इस महसूल को ख़त्म कर दिया गया।
तैनात रकाब। The expression refers to nobles who were usually stationed at the court to guard the emperor and his household under the Mughals. These nobles were duty bound to appear before the emperor twice daily, that is, in the morning and evening, to express their submission in the Diwan Aam, that is, hall of public audience. As a reserve force, they could also be deputed to a province or military campaign. तैनात रकाब ये शब्द उन अमीरों का द्योतक था जो मुगलों के शासन में बादशाह और उसके परिवार की रक्षा के लिए अक्सर मुगल दरबार में तैनात किए जाते थे। इन अमीरों को रोजाना दो बार, अर्थात सुबह और शाम, अपनी वफादारी दर्शाने के लिए दीवान आम में पेश होना पड़ता था। एक आरक्षित बल के रूप में उन्हें किसी सूबे या सैन्य अभियान के लिए भी प्रतिनियुक्त किया जा सकता था।
तैनात रकाब, इसका ताल्लुक उन आमरा से है जिन्हें मुगलों के मातहत अहले खाना की हिफाजत के लिए दरबार में तैनात किया जाता था। इन उमरा को रोज़ाना दो मरतबा, यानी सुबह व शाम दीवान आम में अपनी वफादारी के इजहार के लिए बादशाह के सामने हाजिर होना पड़ता था। महफूज फ़ौज के तौर पर इन्हें किसी सूबा या फौजी मुहिम पर रवाना भी किया जा सकता था।
Tamil. The term refers to people who inhabited the peninsular parts of India divided into Chera, Chola and Pandya kingdoms since ancient times and their language and culture. The earliest surviving writings in Tamil, a language of the Dravidian family, are available at present in the collections which are referred to as Sangam literature. These are dated between the 5th century BCE and the 5th century CE. See also Sangam.
Page 125.
Tamil ये शब्द उन लोगों और उनकी भाषा तथा संस्कृति का सूचक है जो प्राचीन काल से चेर, चोल और पांड्य राज्यों में विभाजित भारत के प्रायद्वीपीय भागों में बसे हुए थे। Tamil एक द्रविड़ परिवार की भाषा है और इसकी प्राचीनतम रचनाएँ इस समय संगम साहित्य संकलन के रूप में उपलब्ध हैं। ये रचनाएँ पांचवीं शताब्दी ईसा पूर्व से ईसा की पांचवीं शताब्दी के बीच की हैं। संगम भी देखें।
Tamil.
इस इस्तिलाह का इतलाक़ हिंदुस्तान के जजीरा नुमा में आबाद लोगों और उनकी ज़बान व तहज़ीब पर होता है, जो कि कदीम ज़माने से ही चेरा, चोला और पांड्या सल्तनतों में बटे हुए थे। Tamil द्राविड़ी ख़ानदानों की ज़बान और उसके कदीम तरीन तहरीरी मजमुआ आज भी दस्तयाब है, जो संगम अदब के नाम से जाना जाता है। ये तहरीरें पाँचवीं सदी क़ब्ल मसीह और पाँचवीं सदी ईस्वी के दरमियान की हैं। मज़ीद देखें संगम अदब।
Tanzim An Arabic word meaning organization refers to the political movement started during the colonial period, that is, 20th century, to unite Indian Muslims. Tanzim अरबी भाषा के इस शब्द का तात्पर्य उस राजनीतिक आंदोलन से है जो भारतीय मुसलमानों को एकजुट करने के लिए औपनिवेशिक काल अर्थात 20वीं शताब्दी में शुरू हुआ था।
तंजीम ये एक अरबी लफ्ज़ है जिसके मानी मुनज़्ज़म करना है। इससे मुराद एक सियासी तहरीक है जिसका आगाज़ नौ आबादियाती दौर यानी बीसवीं सदी में हिंदुस्तानी मुसलमानों को मुत्तहिद करने के लिए किया गया था।
Tarikh, Tawarikh. These are Arabic terms which stand for history or histories. The collections of Hadith, that is Hadith, are said to be the earliest such history, that is Tarikh. Subsequently, chronological accounts of rulers, states, regions, etc. also came to be included in the Tarikh. Under the Delhi Sultans, the writers of Tawarikh were learned men and lived in cities. They also held positions as secretaries, administrators, poets, and courtiers. Their main job was to recount events and advise the ruler on matters of governance, emphasizing the importance of just rule. The Tawarikh that were written during this period are in Persian. Tarikh, Tawarikh ये अरबी भाषा के शब्द हैं जिनका प्रयोग इतिहास अथवा इतिहासों के लिए किया जाता है। हदीस का संग्रह तारीख या इतिहास का प्राचीनतम उदाहरण माना जाता है। आगे चलकर शासकों, राज्यों, क्षेत्रों आदि के कालक्रमिक विवरणों को भी तारीख में शामिल किया जाने लगा। दिल्ली के सुल्तानों के शासनकाल में तवारीख के लेखक विद्वान लोग थे जो शहरों में रहते थे। वे सचिव, प्रशासक, कवि और दरबारियों के रूप में भी कार्य करते थे। उनका मुख्य काम घटनाओं का ब्यौरा देना और न्यायपूर्ण शासन के महत्व पर बल देते हुए शासक को शासन संबंधी मामलों में सलाह देना था। इस काल के दौरान तवारीख फारसी भाषा में लिखे गए थे।
तारीख, तवारीख ये अरबी इस्तिलाहात हैं जिनका मतलब History है। अहादीस के मजमू के बारे में कहा जाता है कि ये तारीख़ की अव्वलीन मिसाल है। बाद में हुक्मरानों, रियासतों और इलाकों वगैरह की तरतीबवार तफसीलात को भी तारीख़ में शामिल कर लिया गया। दिल्ली के हुक्मरानों के मातहत बहुत से तारीख़ नवीस अहले इल्म थे और शहरों में रहते थे। वो मोतमदीन यानी सेक्रेटरी, मुंतज़िमीन, शारा और दरबारियों के अहदे पर फ़ाइज़ थे। वाक़यात को नकल करना और हुकूमत से मुताल्लिक़ अमूर में मुनसिफ़ाना हुकूमत की अहमियत पर ज़ोर देते हुए हुक्मरान को मशवरा देना इनका ख़ास काम था। इस दौर में जो Tawarikh लिखी गई वो फ़ारसी में है।
Tazkiras. This is a Persian term which stands for biographical accounts of saints. The Sufis used this genre to memorialize their saints and establish the precedence of their own order. The 14th century Siyar ul Auliya of Mir Khurd Kirmani was the first Sufi Tazkira written in India. It dealt mainly with the Chishti saints. Tazkira ये एक फारसी शब्द है जिसका प्रयोग संतों के जीवन विवरण के लिए किया जाता है। सूफियों ने इस विधा का प्रयोग अपने संतों की याद बनाए रखने और अपने सिलसिले की प्राथमिकता स्थापित करने के लिए किया था। मीर खुर्द किरमानी का चौदहवीं शताब्दी का सियर उल औलिया भारत में लिखा गया सबसे पहला सूफी तज़किरा था। इसमें मुख्य रूप से चिश्ती संतों के जीवन का विवरण दिया गया था।
तज़किरा ये अरबी इस्तिलाह है जिसका मतलब सूफियों की सवाने है। सूफिया इससे अपने बुज़ुर्गों को याद और अपने सिलसिले को कायम रखने के लिए इस्तेमाल करते थे। चौदहवीं सदी में मीर खुसरो किरमानी की लिखी हुई सियर उल औलिया पहला सूफी तज़किरा है जो हिंदुस्तान में लिखा गया। इसमें ख़ास तौर पर चिश्ती बुज़ुर्गों का ज़िक्र है।
Thera, Theri. These are Pali terms used to respectively refer to the monks and nuns of the Theravada or Theravadin or the Orthodox, that is, Hinayana school of Buddhism. See also Hinayana. Thera, Theri ये पाली भाषा के शब्द हैं जिनका प्रयोग क्रमशः बौद्ध धर्म के थेरवादी अर्थात हीनयान शाखा के भिक्षुओं तथा भिक्षुणियों के लिए किया जाता है। हीनयान भी देखें।
थेरा, थेरी ये इस्तिलाहात हैं जिनसे मुराद आला तरबियत थेरवाद, थेरवादिन या बौद्ध मत के रासिख अल इत्तिक़ाद मकतबा फ़िक्र यानी हीनयान के भिक्षु और भिक्षुणी हैं। मज़ीद देखें हीनयान।
Theragatha, Therigatha. These refer to songs of Buddhist monks and nuns which are found in the Khuddaka Nikaya of the Sutta Pitaka compiled in circa 1st century BCE. In the Theragatha verses attributed to about 264 monks such as Sariputta and Maudgalyayana are found recounting their experiences of attaining liberation. Similarly, in Therigatha, about 70 songs composed by Buddhist nuns such as Ambapali and Punna are found which describe their social and spiritual experiences. See also Theri, Thera.
Page 126.
Theragatha, Therigatha. बौद्ध भिक्षुओं के उन गीतों को थेरगाथा और भिक्षुणियों के गीतों को थेरीगाथा कहा जाता है, जो प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व में संकलित सुत्त पिटक के खुद्दक निकाय में पाए जाते हैं। थेरगाथा पद्यों में सारिपुत्त और मौदगल्यान जैसे लगभग दो भिक्षुओं ने निर्वाण प्राप्ति से संबंधित अपने अनुभवों का विवरण दिया है। इसी प्रकार थेरी गाथा में अम्बपाली और पुन्ना जैसी बौद्ध भिक्षुणियों द्वारा रचित लगभग सत्तर गीतों में उनके सामाजिक तथा आध्यात्मिक अनुभवों का वर्णन है। थेरी, थेर भी देखें।
थेर गाथा थेरी गाथा। इससे मुराद बौद्ध मत के भिक्षु और भिक्षुणियों की मुनाजात हैं, जो पहली सदी कबल मसीह में तदवीन शुदा सुत पिटक की खुदक निकाई में मिलती हैं। थेर गाथा में सरिपुत्त और मौद गलियान जैसे दो भिक्षुणियों ने हुसूल निजात, यानी निर्वाण से मुताल्लिक अपने तजुर्बात को बयान किया है। इस तरह थेर गाथा में अम्बपाली और पुन्न जैसे बौद्ध भिक्षुओं की तकरीबन सत्तर मुनाजात मिलती हैं, जो उनके समाजी और रूहानी तजुर्बात को बयान करती हैं। मजीद देखें, थेरी, थेरा।
Third estate. The term refers to one of the three classes, that is, estates, into which members of the French society were divided around the time the revolution took place. Whereas the first and the second estates were respectively consisted of the clergy and the nobility, the third estate included everyone else. It comprised more than 96% of the French population. However, the third estate itself had three layers. The upper layer, known as the bourgeoisie, was consisted of the professional class, that is, lawyers, doctors, merchants, etc. The second layer was consisted of skilled craftsmen and wage earners, and the third layer was consisted of the peasants. There were strong reasons for the members of all these three layers to feel disgruntled about the prevailing conditions in France.
Thus, they became a major force behind the outbreak of the French Revolution in 1789. तीसरा वर्ग अर्थात Third estate. ये शब्द उन तीन वर्गों में से एक वर्ग का सूचक है जिनमें फ्रांसीसी क्रांति के समय फ्रांसीसी समाज बटा हुआ था। पहला और दूसरा वर्ग क्रमशः पादरियों और अमीर लोगों का था और तीसरे वर्ग में बाकी सभी लोग आते थे। तीसरे वर्ग में फ्रांस की संपूर्ण आबादी के छियानवे प्रतिशत से भी अधिक लोग थे। किंतु इस तीसरे वर्ग के भी तीन स्तर थे। पहले स्तर को बुर्जुआ कहा जाता था, जिसमें पेशेवर लोग जैसे कि वकील, डॉक्टर, व्यापारी आदि शामिल थे। दूसरे स्तर में कुशल शिल्पी और वेतन भोगी लोग थे और तीसरा स्तर किसानों का था। ऐसे अनेक प्रबल कारण थे जिनके लिए इन तीनों स्तरों के सदस्य फ्रांस में विद्यमान तत्कालीन परिस्थितियों के बारे में अपने आप को असंतुष्ट महसूस करते थे। इसीलिए वे सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति के प्रादुर्भाव के पीछे प्रमुख बल बने।
तीसरा दर्जा, इससे उन तीन दर्जात में वो दर्जा मुराद है जिसमें फ्रांसीसी समाज के अराकीन इनकलाब के वक्त बटे हुए थे। पहला और दूसरा दर्जा अली उल तरतीब पादरी और उमरा पर मुश्तमिल था, जबकि तीसरे दर्जे में बकिया तमाम लोग शामिल थे। तीसरे दर्जे में फ्रांस की छियानवे फ़ीसद से भी ज़्यादा आबादी शामिल थी। ताहम तीसरे दर्जे में भी तीन ज़ुमरे थे। इनमें आला दर्जे के लोग बोर्जुआई के तौर पर जाने जाते थे, जो पेशावर तबके यानी वकाला, अतब्बा, तिज्जर वगैरह पर मुश्तमिल था। दूसरा दर्जा माहिर कारी गिरोहों और मजदूरों पर और तीसरा दर्जा किसानों पर मुश्तमिल था। ये तीनों ज़ुमरे इस अहद के फ्रांस की सूरत हाल से गैर मुतय्यन होने में हक बजानिब थे। इसलिए सत्रह सौ नवासी में इनकलाब फ्रांस को बर्पा करने में वो बहुत बड़ी ताकत बन गए।
Third world. The expression refers to the countries from Asia, Africa, and Latin America which gained independence from colonial domination after 1945 and preferred not to get openly aligned with either of the two military blocs throughout the Cold War period. In this sense, these countries became a category, that is, non aligned, of their own in the bipolar politics of the world. The expression also came to form a part of the United Nations classification, according to which the economically developed, that is, industrialized and capitalist and politically democratic countries of the West, came to be referred to as the First World, whereas the economically developed, that is, industrialized and communist countries of the East were referred to as the Second World, with the remaining countries coming within the bracket of Third World.
Third world thus came to comprise a disparate group of countries, many of which were quite wealthy in terms of their economic resources, some getting increasingly industrialized, some democratic and some autocratic in their political orientation, while some were extremely poor. However, as these countries tried to develop themselves economically through mutual cooperation, that is, South South, and also by way of drawing support from either of the superpowers or through emerging global political frameworks like the North South dialogue, that is, between the developed and the developing countries, they also came to be referred to as developing countries. See also Cold War, Non Alignment.
Page 127.
तीसरी दुनिया इस अभिव्यक्ति का प्रयोग एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के उन देशों के लिए किया जाता है जिन्होंने 1945 के बाद औपनिवेशिक प्रभुत्व से स्वतंत्रता प्राप्त की थी और शीत युद्ध काल के दौरान दोनों सैन्य गुटों में से किसी एक के भी साथ खुले तौर पर अपना गठबंधन स्थापित करना पसंद नहीं किया था। इस प्रकार इन देशों ने विश्व की द्विध्रुवीय राजनीति में अपनी एक अलग श्रेणी अर्थात गुट निरपेक्ष बना ली थी। ये गुट निरपेक्ष देश संयुक्त राष्ट्र के उस वर्गीकरण का भी एक हिस्सा बन गए, जिसके अनुसार आर्थिक दृष्टि से विकसित अर्थात औद्योगिकृत तथा पूंजीवादी और राजनीतिक दृष्टि से लोकतंत्रीय पश्चिमी देशों को पहली दुनिया, जबकि आर्थिक दृष्टि से विकसित अर्थात औद्योगिकृत तथा साम्यवादी पूर्वी देशों को दूसरी दुनिया कहा जाता था। बाकी बचे हुए देश तीसरी दुनिया की श्रेणी में आते थे। इस प्रकार तीसरी दुनिया भिन्न भिन्न किस्म के देशों का एक समूह थी, जिसमें शामिल बहुत से देश आर्थिक संसाधनों की दृष्टि से काफी संपन्न थे, कुछ अधिकाधिक औद्योगिकृत हो रहे थे। इनमें से कुछ देश राजनीतिक दृष्टि से लोकतंत्रीय और एकतंत्रीय थे, जबकि उनमें से कुछ एकदम गरीब देश थे। चूँकि ये देश पारस्परिक सहयोग अर्थात दक्षिण दक्षिण के जरिए और किसी भी एक महाशक्ति से सहायता प्राप्त करके अथवा उत्तर दक्षिण संवाद अर्थात विकसित और विकासशील देशों के बीच जैसे उभरते हुए भूमंडलीय राजनीतिक संगठनों के माध्यम से अपने आप को विकसित करने के लिए प्रयत्नशील हैं, इसलिए इन देशों को विकासशील देश भी कहा जाता है। शीत युद्ध गुट निरपेक्षता भी देखें।
तीसरी दुनिया, इससे मुराद एशिया, अफ्रीका और लातिनी अमेरिका के वो ममालिक हैं जिन्होंने 1945 के बाद इस्तेमारी तसल्लुत से आज़ादी हासिल की और पूरी सर्द जंग के दौरान दो फौजी ब्लॉकों में से किसी से भी वाबस्ता होना पसंद नहीं किया। इस लिहाज से दुनिया की दो कतबी रियासतों में ये ममालिक अपने आप में एक अलग यानी गैर वाबस्ता ज़ुमरा बन गए।
तीसरी दुनिया कहे जाने वाले ये गैर वाबस्ता ममालिक भी मुत्तहिदा रियासतों की दर्जा बंदी का एक जुज़ बन गए, जिसके मुतालिक मगरिब के इक़्तिसादी तौर पर तरक्की याफ्ता यानी सनअतकार और सरमाएदार और सियासी लिहाज से जमहूरी ममालिक को पहली दुनिया के तौर पर बयान किया गया, जबकि मशरिक़ के इक़्तिसादी तौर पर तरक्की याफ्ता यानी सनअतकार और इज्तिमालियत पसंद ममालिक को दूसरी दुनिया और तबका ममालिक को तीसरी दुनिया के तौर पर बयान किया गया। यहाँ तक कि तीसरी दुनिया में मुख्तलिफ़ ममालिक शामिल हो गए, जिनमें बहुत से ममालिक अपने माशी मसाइल के लिहाज से काफ़ी मालदार हैं। बाज़ ममालिक तेज़ी से सनअत कायम कर रहे हैं, बाज़ जमहूरी और चंद अपनी सियासी नौइयत के लिहाज से इस्तिबदादी हैं, जबकि कुछ ममालिक निहायत ही गरीब हैं। ताहम ये ममालिक बाहिमी तआवुन यानी जुनूब जुनूब और आला ताकतवर ममालिक या उभरते हुए आलमी सियासी खाके मसलन शुमाल जुनूब मुकालमा यानी तरक्की याफ्ता और तरक्की पज़ीर ममालिक के दरमियान से मदद हासिल करके ख़ुद को इक़्तिसादी तौर पर तरक्की देने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। इन ममालिक को तरक्की पज़ीर ममालिक के तौर पर भी बयान किया जाता है। मज़ीद देखें, सर्द जंग, नावाबस्तगी।
Three field system. The expression refers to an innovative method of land use that was introduced in Europe in the Middle Ages, that is, 11th century. The first innovation was to switch over from an earlier practice of cultivating one part of the field and leaving the other fallow every year, that is, the two field system, to a system in which one third of the land was left uncultivated every year while cultivating the other two parts with different crops, that is, the three field system. Thus, the second innovation in the system was the planting of a new crop, which could be oats, barley, and legumes. The fields were then rotated in a shifting pattern of cropping every year over a three year cycle. This allowed the soil to recover fertility while raising production at the same time. On the whole, the system not only marked advancement in the agricultural practices but also contributed to greater food availability. तीन खेतों वाली प्रणाली। ये अभिव्यक्ति खेती की ज़मीन के इस्तेमाल के एक नए तरीके की सूचक है, जो यूरोप में मध्य युग अर्थात ग्यारहवीं शताब्दी में शुरू की गई थी। इस तरीके की एक नई बात ये थी कि इसके अंतर्गत समूची ज़मीन को तीन हिस्सों में बांट दिया जाता था, जिनमें से हर साल एक हिस्से को परती छोड़ दिया जाता था और दो हिस्सों में अलग अलग किस्म की फ़सलें बोई जाती थीं, जबकि इससे पहले के तरीके में समूची ज़मीन को दो हिस्सों में बांटा जाता था, जिसमें हर साल एक हिस्सा बोया जाता था और दूसरा परती छोड़ा जाता था। नए तरीके की एक दूसरी नई बात ये थी कि हर साल नई फ़सल बोई जाती थी, जो जई, जौ और फलियाँ हो सकती थीं।
इस प्रकार तीन साल तक हर हिस्से में बदल बदल कर फ़सलें बोई जाती थीं, जिसके फलस्वरूप ज़मीन का उपजाऊपन बना रहता था और साथ में उत्पादन में भी वृद्धि होती थी। संक्षेप में इस प्रणाली से कृषि कार्य में तो उल्लेखनीय प्रगति हुई ही, साथ ही खाद्य उपलब्धता बढ़ाने में भी सहायता मिली।
तीन खेतों वाला निज़ाम। इससे मुराद ज़मीन को इस्तेमाल करने का एक इख्तराई तरीक़ा है, जो अहद वस्ता यानी ग्यारहवीं सदी में यूरोप में मुतारफ़ हुआ। इस निज़ाम की पहली खसूसियत ये थी कि पूरी ज़मीन को तीन हिस्सों में तकसीम कर दिया जाता था और हर साल एक हिस्से को गैर मजरूआ छोड़ दिया जाता था और बाकी दो हिस्सों पर अलग अलग किस्म की फ़सलें उगाई जाती थीं, जबकि इससे पहले के निज़ाम, यानी दो खेतों वाले निज़ाम में पूरी ज़मीन को सिर्फ़ दो हिस्सों में तकसीम किया जाता था, जिसमें से हर साल एक हिस्से पर खेती की जाती थी और दूसरे को गैर मजरूआ छोड़ दिया जाता था। तीन खेतों वाले निज़ाम की एक दूसरी खसूसियत ये थी कि हर साल जदीद फ़सलों, मसलन जाई, जौ और फली वगैरह की खेती की जाती थी। इस तरह इस तरीक़ा ज़राअत में तीन साल तक हर साल बारी बारी खेतों में खेतियाँ होती थीं। इससे बके वक्त पैदावार भी होती थी और ज़मीन दोबारा ज़रख़ेज़ हो जाती थी। बहैसियत मजमूई इस तरीक़े ज़राअत से ना सिर्फ़ तरीक़ा काश्तकारी में तरक्की हुई, बल्कि ग़िज़ाई दस्तयाबी में भी काबिल क़द्र इज़ाफ़ा हुआ। Page 128.
Tipitaka, Tripitaka. This is a Pali term which literally means three baskets. The term is used to refer to the three early Buddhist canonical texts that go by the names of the Sutta Pitaka, the Vinaya Pitaka, and the Abhidhamma Pitaka. So far as the contents of these Pitakas are concerned, the Vinaya Pitaka encompasses the rules meant for the Buddhist monks and nuns as had been given by the Buddha, the Sutta Pitaka, the Buddha's teachings on ethical and doctrinal issues, and the Abhidhamma Pitaka, the philosophical interpretations of the doctrines of the earlier two Pitakas. According to tradition, the Vinaya and the Sutta Pitakas had been adopted in the first Buddhist council held at Rajagriha, a few weeks after the demise of Buddha, on the authorities of his two closest disciples, Upali and Ananda. And the third, Abhidhamma Pitaka, was formulated in the third Buddhist council held at Pataliputra, that is modern Patna, under the presidentship of Moggaliputta Tissa during the reign of the Mauryan Emperor Ashoka.
तिपिटक, त्रिपिटक। ये पाली भाषा का शब्द है, जिसका शाब्दिक अर्थ है तीन पेटियाँ। ये बौद्ध धर्म के तीन प्राचीन नियम ग्रंथों के सूचक हैं, जिनके नाम हैं सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। जहाँ तक इन पिटकों की विषय वस्तु का संबंध है, विनय पिटक में बौद्ध भिक्षुओं तथा भिक्षुणियों के लिए बुद्ध द्वारा बताए गए नियम दिए गए हैं। सुत्त पिटक में नैतिक तथा सैद्धांतिक विषयों पर बुद्ध के उपदेश संकलित हैं और अभिधम्म पिटक में पहले दो पिटकों में दिए गए सिद्धांतों का दार्शनिक विवेचन है। परंपरा के अनुसार विनय पिटक और सुत्त पिटक को बुद्ध के दो घनिष्ठ शिष्यों उपाली और आनंद के मार्गदर्शन में बुद्ध की मृत्यु के कुछ सप्ताह बाद राजगृह में आयोजित परिषद में अपनाया गया था और तीसरे पिटक यानी अभिधम्म पिटक को मौर्य सम्राट अशोक के शासनकाल में मोगलीपुत्त तिस्स की अध्यक्षता में पाटलिपुत्र अर्थात आधुनिक पटना में आयोजित तीसरी बौद्ध परिषद में तैयार किया गया था।
तिपिटक, त्रिपिटक, ये एक पाली इस्तिलाह है जिसके लफ्जी मायने तीन टोकरियों के हैं। इस इस्तिलाह का इस्तेमाल बौद्ध मत के मजहबी कवायद पर मुश्तमिल तीन कदीम मुतून के लिए किया जाता है, जिनके नाम ये हैं: सुत पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। जहाँ तक इनके मशमूलात की बात है तो विनय पिटक बौद्ध भिक्षुओं और भिक्षुणियों के लिए बौद्ध की बताई हुई हिदायत व कवानीन पर मुश्तमिल है। सुत पिटक अखलाकी व उसूली अमूर से मुताल्लिक तालीमात पर और अभिधम्म पिटक मज़कूरा दोनों पिटकों में मंदराजात उसूलों की फ़लसफ़ियाना तशरीहात पर मुश्तमिल है। रिवायत के मुताबिक विनय और सुत पिटक को बौद्ध की वफ़ात के कुछ हफ्ते बाद राजगिरह में मुनक़िद होने वाली पहली बौद्धिस्ट काउंसिल में इनके दो करीबी शागिर्दों उपाली और आनंद पर एतमाद करते हुए इख्तियार किया गया और तीसरे अभिधम्म पिटक को पाटलिपुत्र यानी मौजूदा पटना में मुनक़िद होने वाली तीसरी बौद्ध काउंसिल में मौर्याई हुक्मरान अशोक के दौरे हुकूमत में मोगलीपुत्त तिस्सा की सदारत में तैयार किया गया।
Tirthankaras. In Jainism, the term refers to those propounders of the faith who assumed birth periodically to show to the mankind the path of self-realization or salvation. According to the Jaina tradition, the scriptures embodying the knowledge of the ultimate reality are thus periodically revealed for the benefit of mankind by the Tirthankars, who were also called the Arhats.
The Jaina tradition also believes that such Tirthankars appear in the world in different cosmic periods, which consist of an age of evolution, that is, Utsarpini, followed by an age of dissolution, that is, Avasarpini. There is said to have been 24 Tirthankaras who have appeared during the modern world period, which falls in the category of an age of dissolution. The first of these Tirthankaras is said to be Rishabhadeva and the last Vardhamana Mahavira, who was born at Kundagrama near Vaishali, that is Bihar, in 599 BCE. Tirthankar Jain धर्म में इस शब्द का तात्पर्य धर्म के उन प्रतिपादकों से है जो मानव जाति को आत्मज्ञान अथवा मुक्ति का मार्ग दर्शाने के लिए समय समय पर जन्म लेते रहे हैं। जैन परंपरा के अनुसार इन तीर्थंकरों द्वारा मानवता की भलाई के लिए समय समय पर अपने धर्म ग्रंथों द्वारा परम सत्य का ज्ञान कराया जाता है। इन तीर्थंकरों को अरहत भी कहा जाता था। जैन धर्म में ये भी मान्यता है कि ऐसे तीर्थंकर भिन्न भिन्न ब्रह्मांडीय अवधियों में अवतरित होते रहे हैं, जिनमें पहला विकास का युग उत्सर्पणी और दूसरा विघटन का युग अवसर्पणी होता है। ऐसा माना जाता है कि आधुनिक जगत अवधि में, जिसे विघटन का युग माना जाता है, 24 तीर्थंकर हुए हैं। इन तीर्थंकरों में ऋषभदेव पहले तीर्थंकर और वर्धमान महावीर, जिनका जन्म 599 ईसा पूर्व में वैशाली अर्थात बिहार के पास कुंडग्राम में हुआ था, अंतिम तीर्थंकर थे।
तीर्थंकर। जैन मत में इस इस्तिलाह से वो मजहबी मुबल्लिगीन मुराद हैं, जो इंसान को खुद एहतियाबी या निजात का रास्ता दिखाने के लिए पैदा होते रहे हैं। जैनी रिवायत के मुताबिक मजहबी किताबें जो हकीकत मतलब से मुताल्लिक़ इल्म को पुख्ता करती हैं, वक्तन वक्तन इंसान के फ़ायदे के लिए तीर्थंकरों के ज़रिए नाजिल होती रही हैं। इन तीर्थंकरों को अराहट भी कहा जाता है। जैन रिवायत में इस बात पर भी यकीन किया जाता है कि इस तरह के तीर्थंकर दुनिया में मुख्तलिफ़ तिकोनी अदवार में ज़ाहिर होते रहे हैं, जिनमें पहला इर्तिक़ाई दौर और दूसरा तहलीली अहद यानी उत्सर्पणी होता है। कहा जाता है कि जदीद दौर, जिसे तहलील का ज़माना तसव्वुर किया जाता है, उसमें 24 तीर्थंकर ज़ाहिर हुए हैं। इनमें पहले तीर्थंकर ऋषभ देव थे और आखिरी तीर्थंकर वर्धमान महावीर हैं, जो 599 कबल मसीह वैशाली यानी बिहार के करीब कुंडग्राम में पैदा हुए थे।
Tirukural. It is a famous work of Tamil literature attributed to the saint poet Tiruvalluvar. Perhaps composed in the 6th century CE, it has more than 1300 kurals, that is, couplets. These couplets are universalistic in their message and serve as a guide to a virtuous life.
तिरुकुरल। Tamil साहित्य के इस सुप्रसिद्ध ग्रंथ को तिरुवल्लुवर नामक संत कवि द्वारा रचा माना जाता है। इस ग्रंथ की रचना संभवतः ईसा की छठी शताब्दी में हुई थी। इसमें तेरह सौ से अधिक कुरल अर्थात दोहे हैं। ये कुरल सदाचार पूर्ण जीवन जीने के मार्गदर्शक के रूप में विश्वजनीन संदेश देते हैं।
पेज 129 तिरुकुरल। ये सनत कोई तिरुवल्लुवर की तरफ़ मंसूब मशहूर Tamil अदब है। शायद इसे छठी सदी ईस्वी में मरतब किया गया था, जिसमें तेरह सौ से ज़्यादा कुरल यानी अशार हैं। ये अशार अपने पैगाम के लिहाज से अफाकी हैं और पाकीज़ा ज़िंदगी की तरफ़ रहनुमाई करते हैं।
Tithe. The term refers to a tax that was paid by the peasants for the maintenance of the church and the clergy in Europe at the rate of one tenth of their produce from land over the course of a year. The antecedent of this tax goes back to a similar practice known to the ancient Jews. Tithes had become fairly common in Europe by the 6th century CE and compulsory in England from the 10th century onwards, which were ultimately abolished there in the first half of the 20th century. The payment of tithe had proved to be a major cause of discontent among the members of the Third Estate on the eve of the French Revolution. See also Third Estate. Tithe ये एक तरह का कर होता था, जो यूरोप में किसानों द्वारा चर्च और पादरी वर्ग के भरण पोषण के लिए दिया जाता था। इसकी दर वर्ष भर में ज़मीन की उपज से होने वाली आय के 10 प्रतिशत के बराबर होती थी। प्राचीन यहूदियों में भी इसी प्रकार का कर वसूल करने का रिवाज था। ईसा की छठी शताब्दी आते आते यूरोप में ये कर आम हो गया था और दसवीं शताब्दी से ये इंग्लैंड में अनिवार्य बना दिया गया था। अंततोगत्वा बीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में इसे खत्म कर दिया गया। फ्रांसीसी क्रांति से ठीक पहले इस कर का भुगतान ही तीसरे वर्ग के सदस्यों में असंतोष का प्रमुख कारण बना। Third estate भी देखें।
Tithe यानी दसवां हिस्सा। इस इस्तिलाह से मुराद महसूल है, जो यूरोप में चर्च के इंतज़ाम और पादरियों के अखराजात के लिए किसानों से साल में ज़मीन पैदावार पर दसवां हिस्सा लिया जाता था। इस किस्म के महसूल की रिवायत माजी में भी थी, जो कि कदीम यहूदियों से वसूल किया जाता था। ये छठी सदी ईस्वी से यूरोप में आम हुआ और दसवीं सदी ईस्वी के बाद बरतानिया में लाजिम करार दे दिया गया, जिसे बीसवीं सदी ईस्वी के निस्फ अव्वल में ख़त्म कर दिया गया। दसवें हिस्से की अदायगी इनकलाब फ्रांस के दौरान तीसरे तबके के अराकीन में ज़बरदस्त इज़्तिराब का बायस हुई। मज़ीद देखें तीसरा दर्जा।
Tolkappiyam. It is the earliest surviving work on Tamil grammar, said to have been composed by Tolkappiyar during the age of Sangama, that is circa 500 BCE to 500 CE, in the form of sutras, that is formulae, dealing with the structure and other aspects of the language. Tolkappiyam ये Tamil व्याकरण की प्राचीनतम उपलब्ध पुस्तक है। इसकी रचना तोलकप्पियार द्वारा संगम काल अर्थात 500 ईसा पूर्व से 500 ईस्वी में सूत्रों के रूप में की गई थी, जो Tamil भाषा के विन्यास एवं अन्य पक्षों से संबंधित थे।
तोलकप्पियम ये Tamil कवायद पर मुश्तमिल कदीम तरीन किताब है, जिसकी तदवीन संगम दौर, यानी 500 क़ब्ल मसीह ता 500 सदी ईस्वी के दौरान तोलकप्पियार ने की थी, जो Tamil ज़बान की बनावट और इसके दूसरे पहलुओं के बारे में है।
Trabeated. The term refers to the use of post and lintel principle in the construction of a building. It involves the use of horizontal beams or lintels which are borne up by columns or posts. Trabeated अर्थात टोडेदार। इस अंग्रेज़ी शब्द का तात्पर्य भवन निर्माण में खंभे और सरदल सिद्धांत के प्रयोग से है। इसके अंतर्गत आड़ी बीमों या सरदलों का इस्तेमाल किया जाता है, जो स्तंभों या खूंटों के सहारे टिकी रहती हैं।
शहतीर, इस इस्तिलाह से मुराद इमारत की तामीर में खंबे और लिंटल के उसूल का इस्तेमाल है। इसमें अफ़की बमियों या लिंटल का इस्तेमाल किया जाता है, जो सुतूनों या खंभों के सहारे टिके रहते हैं।
Triratna, Ratnatraya. In Jainism, the term refers to the three principles of right faith, that is, Samyak Darshana, right knowledge, that is, Samyak Jnana, and right conduct, that is, Samyak Charitra, which together constitute the path to salvation, that is, Moksha Marg. Of these three ratnas, that is, literally three jewels, the first ratna provides the foundation of the ethical and spiritual life of a follower, from which arises the second ratna that leads to an enlightened understanding of the truth. In practice, this knowledge needs to be united with the third ratna, which is consisted of five observances, that is, vratas. These observances are non-violence, that is, ahimsa, truthfulness, that is, satya, non-stealing, that is, asateya, chastity, that is, brahmacharya, and non-attachment, that is, aparigraha. Triratna, Ratnatraya.
जैन धर्म में इस शब्द का तात्पर्य उन तीन सिद्धांतों अर्थात सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र से है, जो एक साथ मिलकर मोक्ष मार्ग प्रशस्त करते हैं। इन तीन रत्नों में से पहला रत्न अनुयायी के नैतिक तथा आध्यात्मिक जीवन का आधार बनता है, जिससे दूसरा रत्न उत्पन्न होता है, जो अनुयायी में सत्य की समझ उत्पन्न करता है। व्यवहार में इस ज्ञान को तीसरे रत्न, जिसके अंतर्गत पाँच व्रतों का पालन शामिल है, से जुड़ना होता है। ये पाँच व्रत हैं अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह।
Triratna, रत्नत्रय। इससे मुराद जैन मत के तीन उसूल, यानी सही अकीदा, यानी सम्यक दर्शन, सही इल्म, यानी सम्यक ज्ञान, और सही किरदार, यानी सम्यक चरित्र हैं, जो एक साथ निजात की राह, यानी मोक्ष मार्ग मुतय्यन करते हैं। इन तीन रत्नों, यानी लफ्जी मानी तीन जवाहर में से पहला रत्न पैरुओं के लिए अखलाकी और रूहानी ज़िंदगी की बुनियाद फराहम करता है, जिससे दूसरे रत्न की नुमूद हुई है, जो हक की मुआरफत के लिए रोशन फ़हम अता करती है। अमलन इस इल्म का तीसरे रत्न से मुत्तहिद होना ज़रूरी है, जिसके तहत पाँच व्रतों की पाबंदी ज़रूरी है। ये व्रत हैं अदम तशद्दुद, यानी अहिंसा, सच्चाई, यानी सत्य, चोरी ना करना, यानी अस्त्या, पारसाई यानी तजर्रुद, यानी ब्रह्मचर्य, और दुनिया से बेनियाजी, यानी अपरिग्रह।
Letter T of Trilingual Dictionary of History for Schools ends here. Read by Suchitra Gupta.
And Mohammad Saad.
Trilingual Dictionary. You were just listening to this presentation. Project Coordination Rajesh Nimesh. Subject Coordination Dr. Seema Shukla Ojha. Project Advice Dr. Bharti Kaushik. Technical Coordination Batilang Lyngdoh. Assistance in Production Meenakshi Kukreti. Framework Advice Ajit Horo. Production Coordination Vandana Arimardan. Produced and directed by Vimlesh Chaudhary. And this presentation is brought to you by CIET NCERT, New Delhi, India.